हमारा जीवन का एक ही प्रयोजन प्रभु ने दिया है, हमारे माध्यम से भगवान को प्रकट होने देना। और भगवान प्रकट होते हैं केवल यदि हमारे माध्यम से आनंद प्रकट होता है तब। और इसीलिए यह जो आनंद है, ये भाव है। तो कोई पूछता है कि भाई कैसे हो, तो दुखी मुखी मत बताना, कहे मौज में है एकदम, यही भावना है। करते रहो करते रहो, धीरे धीरे एकदम सब पता चलेगा कि life is a time pass. और हम बताएँ आपको, जिंदगी में आखिरी क्षण तक इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती, कहीं ना कहीं अड़के रहते हैं। जिसको जिसमें खुशी है उसको उसमें रहने दो। अपने कारण किसी को परेशान ना करे, अपने विचारों को अन्य पर ना लादे, अपने सिद्धांत दूसरों ने स्वीकार करने चाहिए यह आवश्यक नहीं। इसीलिए जो जिस अंश में सुखी है उसे उसी अंश में उसे सेवा करनी होगी, और जिस अंश में दुखी है उस अंश में त्याग को ही अपना है। कभी अपने में हीनता का भाव नहीं आने दे। उसके बाद पराधीनता, किसी पक्ष किसी भी वस्तु व्यक्ति पर पराधीन ना रहे, जितना हो सके अपना सब काम स्वयं करे। बहुत महत्व की बात है। देखो, प्रेम का करना और प्रेम का प्रकट होना, इसमें बहुत फर्क है। लड़का लड़की से प्रेम करता है, माँ के हृदय में बच्चे के प्रति प्रेम प्रकट होता है। वही माँ दूसरों के प्रति ऐसा प्रेम प्रकट नहीं होता। देखो, कारण क्या है? कारण यही है कि माँ बच्चे में अपने आप को प्रकट हुआ देखती है।